हेलो प्यारे प्यारे व्यूज़ तो आज हम बना रहे हैं varta recipe. इसके लिए मैंने देखिए छोटे छोटे पीसेस में आलू को कट किया है और इस तरह के बारीक बारीक पीसेस में मैंने गाजर को कट किया। आप देख सकते हैं बिल्कुल बारीक बारीक पीस में कट किया है। और दो मैंने मीडियम साइज़ के टमाटर कट किए हैं। अगर आप व्रत में टमाटर नहीं खाते तो इसकी जगह नींबू डाल सकते हो। ये देखिए इस तरह से नींबू को के रस को रेसिपी बनाने के बाद में डाल दीजिए। और ये मैंने हरी मिर्च को कूट, बारीक कट करके फिर कूटा है तो कूट के लिया है। और ये मैंने बारीक कटा हुआ हरा धनिया लिया है। अगर आप हरा धनिया नहीं खाते तो उसे भी स्किप कर सकते हैं। और ये आप चाहे तो इस तरह से तिल के तेल में बना सकते हैं। मैं घी में बनाऊँगी। ये जो शुद्ध देसी घी होता है मैं उस घी में बना रही हूँ। आप चाहे तो तिल के तेल में भी व्रत की रेसिपी बना सकते हैं। तो इसके लिए मैंने दो चम्मच ले रही हूँ मैं ये घी। घी को मेल्ट होने तक हम पका लेते हैं। तो ये देखिए अच्छे से घी मेल्ट हो चुका है। और अब डाल देते हैं जीरा। और बारीक कुटी हुई ले लेते हैं हरी मिर्च। हरी मिर्च मेरे को थोड़ी ज़्यादा लग रही थी तो मैं, मैंने करीब आठ से दस हरी मिर्च को कूटा था तो मैं करीब तीन से चार हरी मिर्च ली है मैंने। तीखी वाली हरी मिर्च हैं, जो ये तीखी छोटी मिर्ची आती हैं तीखी वाली, वो हरी मिर्च हैं। तो मैंने तीन से चार हरी मिर्च ली हैं और ये बारीक कटे हुए आलू इनको डाल दिया है पहले और इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। आप देख सकते हैं मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। इसमें जो ये दिख रहे हैं, ये एक आध हरा धनिया, जो धनिया है उसके पत्ते डल गए थे मेरे से। और ये बारीक कटी हुई गाजर को भी मैंने साथ में ही डाल दिया है। एक मिनट पहले आलू डाले, फिर एक मिनट बाद में मैंने गाजर को डाल दिया। आप चाहे तो साथ में ही डाल सकते हैं। करीब एक से दो मिनट के लिए मैंने हिलाते हुए पकाया और अब डाल दिया है एक चम्मच नमक। नमक आप स्वाद के अनुसार लें। ये मैंने सिंधा नमक लिया है, जो व्रत में यूज करते हैं सिंधा नमक, वो वाला यूज किया नमक लिया है। और ये मैं एक चौथाई चम्मच डाला है काली मिर्च पाउडर। हम काली मिर्च का पाउडर व्रत में ले सकते हैं। अगर जो हरी मिर्च नहीं खाते हैं व्रत वगैरह में तो आप काली मिर्च का पाउडर ले सकते हो। मैंने दोनों लिए हैं, हरी मिर्च भी ली है और काली मिर्च का पाउडर भी लिया है। और ये दो से तीन मैंने टमाटर लिए हैं। सबका अपना अपना होता है, कोई व्रत में टमाटर खाता है, कोई व्रत में टमाटर नहीं खाता। नहीं खाते वो व्रत में टमाटर जो नहीं खाते हैं वो नींबू का रस डाल सकते हैं।
तो करीब दो से तीन मिनट के लिए मैंने इस तरह से ढक के पका लिया है। मैं आपको एक बार चेक करा देती हूँ। ये सब्ज़ी अभी है जो पकी नहीं है। मैं आपको ये चेक कराती हूँ कि दो से तीन मिनट में आलू मैंने काटे तो बारीक हैं, लेकिन अभी ये पके नहीं हैं। आप देख सकते हैं ये सत्तर परसेंट कुक हो चुके हैं। तो अभी इसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा पानी, क्योंकि सब्ज़ी तले में लग जाएगी, जो कढ़ाई है इसमें लग जाएगी, तो इसलिए मैंने एक कप पानी डाल रही हूँ। बिल्कुल कम ही पानी डालना, क्योंकि हमें इसे सूखा ही बनाना है, तो इसलिए मैंने एक कप पानी डाला है। और अगर आप ग्रेवी वाले बना रहे हो तो आप आलू को बॉईल करके लीजिए, उससे ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो हम इसे ढक के करीब पाँच से सात मिनट के लिए पका लेते हैं। गैस का फ्लेम मैंने लो रखा है। तो पाँच से सात मिनट देखिए पानी बिल्कुल सूख गया है, आप देख सकते हैं कढ़ाई के तले में पानी बिल्कुल नहीं दिख रहा है। तो आप देख सकते हैं आलू भी अच्छे से पक गए हैं, बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। मैं आपको एक पीस आलू का और चेक करा देती हूँ, थोड़ी गर्म है तो बिल्कुल अच्छे से पक गए, बिल्कुल अच्छे से बिल्कुल सॉफ्ट हो चुकी है। तो हमें अब कर देते हैं गैस का फ्लेम ऑफ और डाल देते हैं हरा धनिया। जो हरे धनिया का फ्लेवर है इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी आता है। आप इस तरह से एक बार आलू गाजर जीरा बना के ज़रूर ट्राई करना और बताना कमेंट बॉक्स में आप कब बना रहे हो। तो ये मैंने एकादशी पे बनाया है। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिए। इससे होगा ये कि जब भी मैं भविष्य में कोई वीडियो डालूँगी तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आएगा। तो फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में new recipe के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।